भारतीय जनता पार्टी है, ये ऑपोजिशन को खत्म करने का पूरा प्रयास कर रही है। और आप देख लीजिए, चाहे वो एनसी के लीडर्स हों, चाहे वो कांग्रेस के लीडर्स हों, चाहे वो पैंथर्स पार्टी के लीडर्स हों, ये हमारी पार्टी के अंदर भी सेंध लगाने की marriage of convenience in politics, this is political debauchery. और अगर मैं इसको हिंदी में अनुवाद करूं तो मुझे कोई संकोच नहीं होगा कि ये एक राजनैतिक वैश्यवृत्ति है। जो लोग अपने पार्टी के सगे नहीं हुए वो जनता के क्या सगे होंगे? और भारतीय जनता पार्टी पूरा प्रयास कर रही है, प्रलोभन देके तोड़ने का प्रयास कर रही है नेताओं को, दब और दबाव से लोगों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। या तो इनके प्रलोभन के चक्कर में आ जाओ या फिर इनके दबाव में आप दब जाओ। ये नेता बीजेपी का विरोध करते रहे, बीजेपी के नेता इनका विरोध करते रहे, तो आज इन लोगों का कैसे समागम हो गया? इससे साफ पता चलता है ये एक पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म है। And this is political debauchery, I must say, marriage of convenience. इसमें कोई दो, दो राय है ही नहीं। और अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। तो कहीं ना कहीं ये जो लीडर्स होते हैं ना, ऐसे लीडर्स और ऐसी पार्टियां ये लोकतंत्र के लिए भी खतरा और समाज के लिए भी खतरा, और लोगों को इसको सिरे से नकारना चाहिए लोगों को, ऐसे नेताओं को भी और ऐसी पार्टियों ने काले झंडों से अमित शाह का स्वागत किया ताकि उनके कान खुले, आंखें खुले, क्या हो रहा है यहाँ पर। और जब जम्मू संभाग की आप बात करें, हर वर्ग सड़कों पर है। और अभी अमित शाह के आने के उपरांत ही बारिशें हुई और कितनी फसलों का नुकसान हो गया, पहाड़ों में सब्जियों का नुकसान हो गया। आज हमने यही मांग की कि जम्मू कश्मीर राज्य का दर्जा बहाल होना चाहिए और जो बरसात की वजह से जो आपके जो आ, किसानों की फसलों का जो विनाश हुआ है उसका मुआवजा का ऐलान होना चाहिए। क्या इसमें कोई स्टेटमेंट आया अमित शाह का? After all he is a home minister of India. आप गृह मंत्री हो यार, आपका घर में आग लगी है लेकिन आप उसकी बात ही नहीं करते। आप लगे हो रैलियां करने यहां पर और प्रॉपर अपनी पार्टी का प्रचार करने लगे हो आप। हर वर्ग दुखी है, हर वर्ग जख्मी है और आप हर वर्ग के जख्म पे नमक छिड़कने का।
जैसा कि आप जानते हैं, अमित शाह जी की रैली आज जम्मू कश्मीर में आई और कहीं ना कहीं पैंथर्स ने आज काले झंडे भी उनको दिखाए। तो मेरे साथ है गगनदीप सिंह जी जम्वाल। फर्स्ट टाइम मैं इनका इंटरव्यू ले रहा हूँ क्योंकि गगन प्रताप जी, क्योंकि सॉरी मेरे को खेद है क्योंकि I am a new channel और मेरे को काफ़ी टाइम लगा आप तक पहुँचने में। तो सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जहाँ सारे बीजेपी बीजेपी में विलय हो रहे हैं, मैं विलय कहूँगा तो गलत नहीं है कि पता नहीं चल रहा कौन सा पलड़ा कुछ किस तरफ जा, जो लीडर्स कहते थे कभी कि हमारी पार्टी माँ है, वो अपनी माँ को छोड़कर भी वहाँ पे ज्वाइनिंग दे रहे हैं, तो आप इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो भारतीय जनता पार्टी है ये ऑपोजिशन को खत्म करने का पूरा प्रयास कर रही है। और आप देख लीजिए, चाहे वो एनसी के लीडर्स हों, चाहे वो कांग्रेस के लीडर्स हों, चाहे वो पैंथर्स पार्टी के लीडर्स हों, ये हमारी पार्टी के अंदर भी सेंध लगाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन इस पूरे संघर्ष में आज पैंथर्स पार्टी के नेता जो है खरे सोने की तरह सामने आए हैं। We have proved ourselves to be, you know, loyal to our party and we have allegiance with the people, the people of Jammu region in particular. और एक साफ सुथरी पार्टी है, हमारे नेताओं की छवि अच्छी है।
और अब लोगों को ये पता चल चुका है कि वो नेता जिन्होंने 20 20 22 22 साल अपनी पार्टी को दिए और हमेशा जो है भारतीय जनता पार्टी का विरोध करते रहे, और यकायक आपने देखा कि उन्होंने अपनी पार्टी छोड़ के बीजेपी ज्वाइन कर ली। इसे कहते हैं marriage of convenience in politics. This is political debauchery. और अगर मैं इसको हिंदी में अनुवाद करूं तो मुझे कोई संकोच नहीं होगा कि ये एक राजनैतिक वैश्यवृत्ति है। जो लोग अपने पार्टी के सगे नहीं हुए वो जनता के क्या सगे होंगे? और भारतीय जनता पार्टी पूरा प्रयास कर रही है, प्रलोभन देके तोड़ने का प्रयास कर रही है नेताओं को, दब और दबाव से लोगों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। या तो इनके प्रलोभन के चक्कर में आ जाओ या फिर इनके दबाव में आप दब जाओ। तो ये पूरा प्रयास कर रहे हैं कि ऑपोजिशन खत्म ही हो जाए इनके सामने से।
मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं बीजेपी ऐसा टैग देता है कि ये लीडर करप्ट है, इस लीडर के पास इतनी संपत्ति है, लेकिन सडनली जैसे ही वो इनकी पार्टी ज्वाइन कर लेता तो उस लीडर के बारे में अच्छे एकदम वो राक्षस योनि से मैं कहूँ देवता योनि में आ जाता है। ये क्या?
देखिए, वही मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी का जो है शरीर अपना है, लेकिन आत्मा गुपकारी हो गई है। ये, ये जो बड़े बड़े राष्ट्रवाद की बातें करते थे, जिनको ये बोलते थे गुपकार अलायंस, जिनको ये बोलते थे देशद्रोही, राष्ट्र विरोधी, आज उन्हीं नेताओं का इनकी पार्टी में समागम हो गया है। इनके लिए वो धुल गए हैं नेता, और उन नेताओं का गंगा स्नान हो गया। मतलब कोई भी नेता हो, कैसी भी प्रवृत्ति का हो, लेकिन जब वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करता है उसका गंगा स्नान होने जाता है। ये नेता बीजेपी का विरोध करते रहे, बीजेपी के नेता इनका विरोध करते रहे, तो आज इन लोगों का कैसे समागम हो गया? इससे साफ पता चलता है ये एक पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म है। And this is political debauchery, I must say, marriage of convenience. इसमें कोई दो, दो राय है ही नहीं। और अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता। तो कहीं ना कहीं ये जो लीडर्स होते हैं ना, ऐसे लीडर्स और ऐसी पार्टियां, ये लोकतंत्र के लिए भी खतरा है और समाज के लिए भी खतरा है, और लोगों को इसको सिरे से नकारना चाहिए लोगों को, ऐसे नेताओं को भी और ऐसी पार्टियों को भी।
जैसा कि आपने बोला सिरे से निकालना चाहिए, हमेशा बात की जाए अगर बीजेपी की बीजेपी की या जम्मू की कोई भी पार्टी खड़ी होती है, कहीं ना कहीं उसका वोट बैंक जम्मू से होता है, लेकिन कहीं ना कहीं देखा गया है कि इनका फिर भी झुकाव कश्मीर की तरफ होता है, हर चीज़ कश्मीर के लिए। अब देखिए जम्मू में जब भी ये नुकसान वाली चीज़ें आ जाती है, मीटर बिल लगेंगे जम्मू में लगेंगे, टैक्स रेवेन्यू होगा जम्मू में होगा, कोई भी चीज़ होगी जम्मू से कलेक्ट होगी, लेकिन जब टूरिज्म का पैसा बांटने की बारी आती है कश्मीर को ज़्यादा पैसा। क्या जम्मू में जो अगर बात की जाए, अर्सवाइल डोडा में होटल्स हैं, पटनीटॉप में होटल्स हैं, बटोत में होटल्स हैं, उनको कोई पैसा नहीं। आप कभी भी देखेंगे कोई भी चीज़ ऐन पड़ती है उसका मुआवजा कश्मीर में मिलता है, लेकिन जम्मू में आज ऐन पड़ी है उसका मुआवजा की बात यहाँ कोई लीडर करते हुए नहीं। तो क्या यही चलता रहेगा कि हमेशा कश्मीर को ही फॉलो, कश्मीर की वोट बैंक की राजनीति देखी जाएगी?
बहुत अच्छा सवाल किया आपने, और इसीलिए ये सब बातें जो आपने इस प्रश्न में पूछी मुझे, इसीलिए आज हमने पैंथर्स पार्टी ने आज काले झंडों से इन अमित शाह का स्वागत किया। यही कारण है। ये वो नेता हैं जिन्होंने 2014 में यहां पर जम्मू में रैलियां करी और दूसरी बार 2019 में भी दोबारा इन्होंने रैलियां की और युवाओं से बड़े बड़े वादे किए लोगों ने कि जब हम आएंगे सत्ता में तो यहां पर जो है नौकरियां दी जाएंगी, डेवलपमेंट होगी, जम्मू और कश्मीर का बराबरी का हिस्सा मिलेगा। लेकिन वो वादे कहां हैं, मुझे बताइए आप। आज आप देख लीजिए, जम्मू कश्मीर जल रहा है। Entire Jammu and Kashmir is burning. It has been conflagrated rather, I must say. और आप देखें, जहां कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार विफल रही है जन सुरक्षा मुहैया करवाने में, वहीं वो पाकिस्तान के ऊपर नकेल कसने में भी विफल रही है। जब भी नरसंहार कश्मीर में होता है, आप ठेकरा फोड़ देते हो पाकिस्तान पे। अपने आप पे जिम्मेवारी क्यों नहीं लेते कि आप सुरक्षा में सेंध लगी है? एक सरकार का प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि to provide security to the citizens. वहां फेल हो गए हो, एडमिट that fact. इसलिए आज हमने काले झंडों से अमित शाह का स्वागत किया ताकि उनके कान खुले, आंखें खुले, क्या हो रहा है यहां पर। और जब जम्मू संभाग की आप बात करें, हर वर्ग सड़कों पर है। और अभी अमित शाह के आने के उपरांत ही बारिशें हुई और कितनी फसलों का नुकसान हो गया, पहाड़ों में सब्जियों का नुकसान हो गया। आज हमने यही मांग की कि जम्मू कश्मीर राज्य का दर्जा बहाल होना चाहिए और जो बरसात की वजह से जो आपके जो किसानों की फसलों का जो विनाश हुआ है, उसका मुआवजा का ऐलान होना चाहिए। क्या इसमें कोई स्टेटमेंट आया अमित शाह का? After all, he is a Home Minister of India. आप गृह मंत्री हो यार, आपके घर में आग लगी है, लेकिन आप उसकी बात ही नहीं करते। आप लगे हो रैलियां करने यहां पर और प्रॉपर अपनी पार्टी का प्रचार करने लगे हो आप। हर वर्ग दुखी है, हर वर्ग जख्मी है और आप हर वर्ग के जख्म पे नमक छिड़कने का काम कर रहे हो। युवाओं की बात करो, इट्स अ फैक्ट, आप सत्तर हजार डेली वेजर्स सड़कों पर बैठा है, एसपीओज, होम गार्ड्स, एनवाईसीज, एनवाईवीज, मनरेगा के लेबर्स, कंट्रैक्चुअल टीचर्स, लेक्चरर्स, रहबर केल फेज टू के एस्पिरेंट्स, सीआईएसएफ, बीएसएफ के एस्पिरेंट्स, किन किन के नाम लूं?
उन्होंने उन्होंने तो जूते भी पॉलिश किए जहां तक हमने देखा,
बिल्कुल पढ़े लिखे नौजवान हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं, सिल्वर मेडलिस्ट है, ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं, जम्मू कश्मीर और राष्ट्र का नाम रोशन किया है और आपने क्या दिया इनको?
जूते।
सड़ जूते पॉलिश करने के लिए मजबूर कर दिया। ये इससे बड़ी कोई बात होगी कि यहां पर महिलाओं के ऊपर डंडे बरसाए गए? आशा वर्कर्स, आंगनवाड़ी वर्कर जब प्रोटेस्ट कर रहे थे तो इनके ऊपर लाठीचार्ज हुआ और हम रिपोर्ट्स ऐसी भी आई कि उसमें कुछ महिलाएं गर्भवती भी थी। बताइए, और वो कैसे भूल सकते हो आप एसआरओ ट्वेंटी फोर के एम्प्लॉइज, पंद्रह सौ पैरामेडिक्स, वो भी जम्मू प्रोविंस के, जहां पर कश्मीर प्रोविंस के पैरामेडिक्स काम कर रहे थे, पंद्रह सौ यहां से जम्मू प्रोविंस के निकाल दिए इन्होंने कोरोना काल में पहली फेज में, और उसमें महिलाएं भी थी, उन्होंने भी जूते पॉलिश किए। You have forced the youth to polish shoes on the roads. You have forced the youth and the people to languish on roads. You are, you should be held culpable. You should be held responsible for all this chaos in Jammu and Kashmir. Amit Shah, please listen to us. Panthers Party want to open your eyes and ears. You're deaf and dumb. You must take cognizance of the serious, grave matters that pre-, pre-, prevalent in Jammu and Kashmir. You're a home minister. कौन लेगा इस चीज का संज्ञान? हर वर्ग परेशान है।
मैं आपसे एक आखिरी सवाल ये पूछना चाहता हूँ कि हमने रिसेंटली एक इंटरव्यू देखा रविंदर रैना जी का, वो हमेशा बोलते हैं कि जब ये 80% मेरे यूथ होते हैं रैलीज़ में, और मैंने जब संज्ञान लेने की कोशिश की वो 80% वो यूथ होते हैं जो अनएम्प्लॉयड होते हैं।
हम्म,
जब उनकी बात आती है, रविंदर रैना जी का एक तर्क हमेशा आता है, कुछ भी होता है तो वो ठीकरा पाकिस्तान पे तोड़ फोड़ते हैं।
हम्म।
कब तक जम्मू की जो आवाम है इसी तरह आई वॉश होती रहेगी? क्योंकि अगर जम्मू की आवाम की बात करें तो आप भी जम्मू के आवाम के, मैं कह सकता हूँ, ठेकेदार ज़रूर हैं।
देखिए, लोग, लोगों को अब ये जो राजनीति स्वच्छ करने की जरूरत है, मैं अपील करूंगा आपके माध्यम से, एक, एक जो एक क्लींजिंग है ना पॉलिटिक्स में होना जरूरी है, क्योंकि ये हम लोग ही हैं जो नेताओं को चुनते हैं, ये लोग ही चयन करते हैं किस पार्टी को सत्ता में लाया जाए। तो इसमें आप, आप लीडर्स का कसूरवार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि आपने उनको मौका दिया, आ, जनता ने चुना ना उनको, और अब आपके सामने वो नेता है, उनकी कारकर्दगी आपने देख ली है। तो इन पे टिप्पणी करने की बजाय मैं लोगों से अपील करूंगा, you should vote for change now. आप देखें कि आपकी कौन सी पार्टी आपकी हितैषी है, कौन सा नेता आपका हितैषी है। और आज की समय में सिर्फ पैंथर्स पार्टी एक वाहिद पार्टी है जो अपोज कर रही है, जो अपोजिशन कर रही है, सही मायने में हेल्दी अपोजिशन, इश्यूज के ऊपर अपोजिशन हो रही है।
लाल सिंह जी ने भी कहा कि हर्ष हर्षदेव भी मैं ही हूँ, लाल सिंह भी मैं ही हूँ, क्योंकि वो डोगरे की बात कर रहा है तो मैं मैं भी हाँ वो
उन्होंने, हाँ बिल्कुल, उन्होंने कहा मैं पैंथर हूं, मैं डोगरा हूं, मैं भी बोलता हूं डोगरा हमारा स्वाभिमान भी है, मैं पैंथर पार्टी भी हूं, मैं डोगरा मेरा स्वाभिमान भी है। ये हमें अप्रोच, अब, अब हमें इस अप्रोच में चलना होगा। मान, अपने श्री लाल सिंह जी ने मुलाकात करी अभी पीछे, पिछले दिनों श्री हर्षदेव सिंह के साथ, और हमने ये बीड़ा उठाया कि हम ये लड़ाई जम्मू प्रोविंस की लड़ाई इकट्ठे लड़ेंगे।
जैसे राष्ट्रीय हित सर्वोपरि, उसी तरह जम्मू हित सर्वोपरि।
बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं, राष्ट्रीय हित सर्वोपरि, वो सबसे, वो सर्वोपरि है, लेकिन हाँ जम्मू कश्मीर का हित भी जो है वो उसके बारे में भी अभी सोचना होगा, और खासकर जम्मू प्रोविंस का जो हमेशा मार्जिनलाइज रहा है, मार्जिनलाइज रहा है।
हम्म सर्वोपरि।
एक लोगों को आस थी कि यार भारतीय जनता पार्टी को वोट देंगे तो शायद जम्मू को संभाग को उसका हक मिलेगा, लेकिन जम्मू संभाग का तो बेड़ा गर्क हो गया।
मार्केट डेड पड़ी है टूरिज्म।
बिल्कुल, देखिए ना, इन्होंने कहा था बाप बेटे की सरकार को उखाड़ फेंकेंगे, बाप बे, बेटे की सरकार को उखाड़ फेंकेंगे, यानी एनसी को उखाड़ फेंकेंगे, पीडीपी को उखाड़ फेंकेंगे। और 2015 में क्या हुआ, जब यहां से मैंडेट मिला आपने हाथ मिला लिया। वो पहली मैरिज ऑफ कन्वीनियंस थी भारतीय जनता पार्टी की, जब आपने पीडीपी की सरकार बनाई। और उसके बाद सारी एस्पिरेशन, जितनी भी जो जो आशाएं थी लोगों की, जो आकांक्षाएं थी, उनको आपने बेच दिया अपने सत्ता के खातिर। You bartered away the aspirations of Jammu region for the loaves of power, mere crumbs of power. और उसके बाद देख लीजिए आप, ये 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 अब जो चल रहा है ना, मैरिज ऑफ कन्वीनियंस 2.0 है, जो आप अपोजिशन को, आप नेताओं को तोड़ के अपनी पार्टी में लेके आ रहे हैं, जिन्होंने आपका हमेशा विरोध किया।
तो कहीं ना कहीं देखा गया ताकत में आने के लिए जो झूठ बोले जाते हैं ये सब झूठ बोले गए थे।
भारतीय जनता पार्टी का काम ही यही है, जुमले बेचना, अपना, अपने आप को सत्ता में काबिज कर देना, फिर लोगों को धोखा देना, अपना काम बनता बाहर में जाए जनता। इस ऐसी पार्टी को नकारना चाहिए और एक रीजनल फ्रंट को, एक रीजनल पार्टी को मौका देना चाहिए। एक बात बताऊं आपको मैं, कश्मीरियों से हमें सीखना चाहिए, वो अपनी रीजनल पार्टीज को वोट देते हैं, उनकी अपनी एस्पिरेशंस है, चाहे वो एनसी को एक बार एनसी को देंगे, एक बार पीडीपी को देंगे, लेकिन जम्मू संभाग के लोगों को हमेशा जो है केंद्र की पार्टी नजर आती है कि
बिल्कुल। कोलकाता में भी हमने देखा टीएमसी को जिताया वहां के।
बिल्कुल देखिए, रीजनल पार्टीज जो है ना, वो they know your problems. Panthers party are well versed with the woes of the people of Jammu region. हमें मालूम है कि हमें दर्द कहां हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी को अगर पता भी होगा ना दर्द कहां हो रहा है, वो पहले अपने आकाओं को पूछेंगे करें कि नहीं करें, करें कि नहीं करें। Somebody has to take a stern decision.
पॉलिटिकल विल होनी चाहिए, राजनीतिक इच्छा शक्ति होनी चाहिए। वो भारतीय जनता पार्टी के पास नहीं है, ना उनके लीडरों के पास है, उनके तिलों में तेल नहीं है डिसीजन लेने का। ये सिर्फ पैंथर्स पार्टी जो लोगों की मुहिम जो है इसको पाए तकमील तक ले जा सकती है। People must give us a chance, मैं ये आपके माध्यम से कहना चाहूंगा। और, अ, बहुत बुरा हाल है जम्मू सब, बहुत बुरा हाल है। जिस संभाग से इन्होंने वोट लिए थे ना, उन्हीं को इन्होंने धोखा दिया। देखिए अमित शाह 70 मंत्री जम्मू कश्मीर के दौरे पे, कहाँ है वो? जरा सबैटिकल, किसके खर्चे पे? टैक्स पेयर्स मनी में। कहाँ है कश्मीर? ठंडी हवा खाने के लिए जम्मू में आया कोई? एक दिन निकल ऐसे आए, आधा घंटे के निकल गए यहाँ से, सारे के सारे मंत्री वहां गए और वहां पर बड़े बड़े पैकेजेस और बड़े बड़े, अ, प्रोजेक्ट्स का ऐलान किया। अब अमित शाह भी आए, सबसे पहले दिल्ली से सीधा कश्मीर, और इनका अभी रैली कैंसिल होनी थी, यहां कैंसिलेशन की सोच रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों का दबाव बना कि नहीं यहाँ के लोगों को भी एड्रेस करना है, तो इन्होंने रैली की। हमने इसका प्रेशर क्रिएट किया, शुड हैव एटलीस्ट एक होल्ड द रैली.
कहीं ना कहीं जम्मू के लोगों का आपने बात की कि जब भी आते कश्मीर, जम्मू के लोगों को तो अभी तक ये भी नहीं पता था कि एयरपोर्ट की बात की जाए, एयरपोर्ट भी हमारा किराए पे है, हमने आर्मी से, हमारा जम्मू का तो अपना खुद का एयरपोर्ट नहीं है। अब जाके जब हमें एयरपोर्ट दे रहे हैं तो हमें वो एयरपोर्ट दे रहे हैं, हमारे एयरपोर्ट के लिए फंडिंग कम है क- कश्मीर के लिए।
देखिए, देखिए आज की डेट में अगर हम इन पे अपोजिशन पे जोर न, दबाव नहीं ना बनाए तो ये काम ना हो। 7 साल से पैंथर्स पार्टी अपोजिशन कर रही है और सारे जम्मू के इश्यूज उठा रही है। जो भी हो रहा है ये लोगों के दबाव की वजह से और पैंथर्स पार्टी के दबाव की वजह से हो रहा है, जो अब चीजें आपके सामने आ रही हैं। People must take cognizance of the real party.
एक चीज़, एक चीज़, एक चीज़ से, एक चीज़ हमने, हमने भी देखी है एज ए मीडिया, मीडिया को जब फोर्थ पिलर कहा जाता है, एनडीटीवी है चाहे जैसा भी चैनल है, मैं नहीं बोलता लेफ्टिस्ट राइटिस्ट सेंट्रिक जैसा भी है, केबल बीजेपी के अपने आकाओं के पास है, केबल से उस चैनल को भी निकाल दिया गया। Now it is a satellite channel, जिस सैटेलाइट डिश पे चलेगा। तो कहीं ना कहीं मनमानी सी चलती है। मीडिया भी कहीं ना कहीं इस चीज़ से डरता है कि कब हमारी वाणी को विराम दिया जाएगा। तो आपको क्या लगता है ये डर के, डर का माहौल नहीं है?
देखिए दमन की राजनीति चल रही है और एक, अ, तानाशाही चल रही है, इसको तो हम डिनाई नहीं कर सकते। और, अ, पैंथर्स पार्टी इसको हमेशा अपोज करती है और हमने हमेशा देखिए इनके खिलाफ, इन-, इनकी दमनकारी नीतियों के खिलाफ हमने दिल्ली में भी प्रदर्शन किए हैं, हमने पार्लियामेंट के बाहर भी प्रदर्शन किए, हमने भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर भी प्रदर्शन किए, हमने जंतर मंतर में, जंतर मंतर में भी प्रदर्शन किए इनके खिलाफ। तो हमें अब एकजुट होना पड़ेगा सभी को। People have to become aware now basically. और ये एक, एक पॉलिटिक्स ऑपरेशन, एक सप्रेशन जो चल रहा है ना, ये इससे, इससे कभी देश का भला नहीं हो सकता। तो अब लोगों को आना पड़ेगा सामने और इनको एक बिफिटिंग रिप्लाई सही समय पे देना पड़ेगा, ताकि ऐसी फासिस्ट फोर्सेज और ये डिवाइसिव फोर्सेज से जल्द से जल्द छुटकारा पाना चाहिए, क्योंकि ये देश के लिए ठीक नहीं, लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। That's what we want to convey.
आपने देखा गगन प्रताप जम्वाल जी ने किस तरह बेबाकी से हर सवाल का जवाब दिया। हम भी चाहेंगे कि इसी तरह लीडर्स जितने भी जम्मू कश्मीर के बेबाकी से जवाब दें। आज के लिए बस इतना ही। जय भारत, जय हिंद।